मैं ये रिपोर्ट्स के आधार पर जो यूपी के स्कूलों के स्थिती है मैं उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आजित्यनाथ जी को निवेदन करना चाहता हूँ कि चार साल बहुत ऐश कर लिए एक साल बचा हुआ है आपके पास या तो आप उत्तर प्रदेश के स्कूलों की हालत ठीक कर दीजे उनकी इस तस्वीर को बदल दीजे नहीं तो एक साल बाद जनता उत्तर प्रदेश की राजनीती बदल देगी और एक साल बाद वहां आमाधी पार्टी की सरकार बनेगी तो सरकार सरकारी स्कूलों को ठीक करके दिखाए थी ये मैं आज आपको कहना चाहता हूँ कल जब मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल जी ने उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने का एलान किया विधान सभा चुनाव लड़ने का एलान किया तो उत्तर प्रदेश सरकार के कई मंतरी अचानक सामने आए अच्छी बात है कि उन्होंने स्कूल कॉलिजिस के बारे में बात की उन्होंने स्पतालों के बारे में बात की पहली बार उनके मुँसे स्कूल सब्द सुनना अच्छा लगा स्कूल की बात सुनना अच्छा लगा उन्होंने बहस की चुनोती दिन उन्होंने कहा कि हम दिल्ली के स्कूल मॉडल पर बहस करने को तयार हैं दिल्ली का स्कूल मॉडल बनाम उत्तर प्रदेश का स्कूल मॉडल इस पर बहस करने को तयार हैं उन्होंने उत्रप्रदेश सरकार के मंत्रियों ने, योगी जी के मंत्रियों ने मुझे चनोती दी कि हम आके स्कूल देख लें, उत्रप्रदेश के गावों के स्कूल देख लें, मुझे ये दौनों चनोतिया स्विकार देख लें, मैं ये दौनों चनोतिया स्विकार कर रहा मैं उनको चुनौती दे के कहना चाहता हूँ कि अब मैं बहस करने के लिए त्यार ही, मैं आ रहा हूँ मैं आने वाले मंगलवार को अगले हफ़ते, यानि 23 डिसंबर को 22 डिसंबर को मंगलवार को मैं लखनव निक रहूँगा, मैं सुभ़ लखनव पुह जाओँगा आप बता देना किस से बहस करनी है, योगी जी से बहस करनी है, शक्षामंतरी जी से बहस करनी है, सिदार्थनाथ सिंग जी से बहस करनी है, उपमुख्यमंतरी जी से बहस करनी है, किस से open debate करनी है, उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों के बारे में और दिल्ली के सरकारी स्कू सरकारी सकुलों के बारे में और दिल्ली के सरकारी सकुलों के इस्तिव के बारे में